Hello friends, मैं तृप्ति, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे Chocolate cake. इस केक को आज ओवन या कढ़ाई में नहीं बनाएंगे, बल्कि एक पैन में बनाएंगे। पैन में केक बहुत जल्दी बन जाता है और उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है खाने में जितना कि कढ़ाई में और ओवन में बनाया हुआ केक लगता है। आप देख सकते हैं ये केक बहुत ज़्यादा मॉइस्ट और बहुत सॉफ्ट बना है और बहुत ही खाने में टेस्टी भी बना है। तो आइए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल लेंगे। बोल के अंदर डाल देंगे आधा कप दूध। तो मैंने हल्का गर्म दूध लिया है, हमें हल्का गर्म दूध का ही इस्तेमाल करना है। और अब हम इसके अंदर दो छोटे चम्मच vinegar डाल देंगे। vinegar डाल के एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। जैसे ही हम vinegar डालने के बाद मिक्स करेंगे तो ये हल्का हल्का फट जाता है। तो हमें ऐसा ही दूध चाहिए। और अब हम इसे पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे ताकि दूध हमारा रूम टेम्परेचर पर आ जाए। तो मैंने पाँच मिनट के लिए साइड में रख दिया था और उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसके अंदर पिसी हुई चीनी डालेंगे। तो मैं इसमें थ्री फोर्थ कप पिसी हुई चीनी डाल रही हूँ। साथ में वन फोर्थ कप Oil डालेंगे। और अब हम डाल देंगे इसके अंदर vanilla essence. तो ये मैं आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ। इन सभी चीज़ों को डाल के लगभग एक मिनट के लिए इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमें बहुत अच्छे से इसे मिक्स करना है। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसके अंदर ड्राई Ingredients डालेंगे। तो मैंने ये छलनी बोल के ऊपर रख दी है। इसके अंदर डाल देंगे maida. तो मैं इसमें एक कप maida डाल रही हूँ। सभी चीज़ों को हमें सही नाप से लेना है। और अब मैं इसमें one fourth cup cocoa powder डाल रही हूँ। एक छोटा चम्मच baking powder डाल देंगे और एक चौथाई छोटा चम्मच baking soda डाल देंगे। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से छान लेंगे। छानने से चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाती हैं और जो भी लम्स होते हैं वो निकल जाते हैं। और अब हम इसे मिक्स करेंगे। तो मिक्स करने के लिए मैं विस्कर का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन विस्कर से मिक्स करने से इसमें लम्स नहीं रहते हैं। बस मिक्स करते वक्त हमें ध्यान रखना है कि ओवर मिक्स नहीं करना है और हल्के हाथों से मिक्स करना है। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दूध। तो हम इसमें वन फोर्थ कप दूध और डाल देंगे। पहले हमने आधा कप दूध डाला था और अब मैं इसमें वन फोर्थ कप दूध और डाल रही हूँ। लेकिन दूध हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालना है और फिर इस तरीके से मिक्स करते जाना है। बस हमें दूध को रूम टेम्परेचर पर लेना है, इस बात का ध्यान रखना है। तो दूध डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और अब इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं है। तो अब हम इसे स्पैचुला से चार से पाँच बार कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसे मिक्स कर लिया है और अब जो हमारा बैटर है वो बिल्कुल तैयार है। तो अब हम जिस पैन में बनाने वाले हैं वो वाला पैन लेंगे। ये नॉन स्टिक पैन है। इसका जो बॉटम है वो थोड़ा हैवी है, लेकिन अगर आपके पास हैवी बॉटम वाला पैन ना हो तो भी आप इस केक को बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसे तेल या बटर से ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद इसके अंदर बटर पेपर लगा देंगे।
बटर पेपर लगाने से जो हमारा केक है वो नीचे की साइड से जलेगा नहीं, इसलिए मैंने बटर पेपर लगाया है। और अब हम इसके अंदर बैटर को डाल देंगे। और बैटर को डालने के बाद दो से तीन बार के लिए टैप कर लेंगे ताकि एयर बबल्स निकल जाए। और अब मैंने ये लोहे का तवा लिया है, इसको मैंने 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर गर्म कर लिया है। इस गर्म तवे के ऊपर इस पैन को रख देंगे और फिर इसे ढक्कन से कवर कर देंगे और जो ढक्कन के ऊपर हल्का सा छेद है उसे भी बंद कर देंगे ताकि इसको हीट अच्छे से मिल सके। और अब हम इसे 20 से 25 मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो 25 मिनट हो चुके हैं और अब हम ढक्कन को हटा के चेक कर लेते हैं। तो देखने में तो लग रहा है केक पक चुका है, लेकिन एक बार हम टूथपिक से भी चेक कर लेंगे। तो देखिए हमारी टूथपिक बिल्कुल क्लीन निकल के आ गई है, यानी कि केक हमारा पक चुका है। अगर इस टाइम आपको लगता है कि ठीक से पका नहीं है तो आप पाँच दस मिनट के लिए और इसे पका लीजिए। और अब मैंने केक को ठंडा होने के लिए रख दिया है। तो केक हमारा ठंडा हो चुका है, तो अब हम इसको पैन में से निकाल लेंगे। तो इस तरीके से प्लेट में रख के फिर उसको उल्टा कर देंगे, इससे हमारा केक बाहर निकल आएगा। अगर ना निकले तो हल्का सा ऊपर से टैप कर दीजिए तो केक निकल आता है। और वैसे भी हमने नॉन स्टिक पैन लिया है तो इजीली हमारा केक निकल के बाहर आ जाएगा। और ऊपर से जो बटर पेपर लगा है उसको भी हम हटा देंगे और इसे सीधा कर लेंगे। और अब हम इस केक को वापस से पैन में रख देंगे और इसके ऊपर हम इस तरीके से फोर्क से छेद कर देंगे। छेद करने से जब हम इसके अंदर syrup डालेंगे तो इजीली syrup अंदर चला जाएगा और हमारा केक बहुत मॉइस्ट बनेगा। और अब मैंने ये डेढ़ सौ ग्राम dark chocolate लिया, आप कोई सी भी dark chocolate इसके अंदर ले सकते हैं। और अब मैं इसके अंदर गरम दूध डाल रही हूँ। तो मैंने इसके अंदर वन फोर्थ कप गरम गरम दूध डाला है। गरम दूध डालने से चॉकलेट बहुत जल्दी मेल्ट हो जाती है, लेकिन चॉकलेट को आपको पहले से फ्रिज से निकाल कर रखना होगा, तब हम उसके अंदर गर्म दूध डालेंगे। और दूध डालने के बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब आप देख सकते हैं कि जो हमारी चॉकलेट है वो पूरी तरीके से मेल्ट हो गई है। और अब हम syrup बना के तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैं कप के अंदर डाल रही हूँ पानी। तो मैंने चार से पाँच बड़े चम्मच पानी डाला है। इसके अंदर दो छोटे चम्मच चीनी डाल देंगे। तो पानी मैंने इसके अंदर बिल्कुल गर्म डाला है ताकि चीनी आसानी से इसके अंदर घुल जाए। तो चीनी घुल चुकी है और अब हम इसके अंदर चॉकलेट डाल देंगे। जो चॉकलेट हमने मेल्ट करके रखी है उसमें से एक बड़ा चम्मच चॉकलेट इसके अंदर डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम केक को मॉइस्ट करेंगे। तो जो हमने syrup बनाया है वो इसके अंदर डाल देंगे। तो हमें अच्छे से syrup डालना है ताकि केक हमारा मॉइस्ट बने।
तो मैंने syrup इसके अंदर अच्छे से डाल दिया है और अब जो हमने चॉकलेट मेल्ट करके रखी है वो भी इसके ऊपर डाल देंगे। और अब हम चॉकलेट को अच्छे से केक के ऊपर फैला लेंगे। अगर इस टाइम आपको लगता है कि जो चॉकलेट है वो बहुत ज़्यादा थिक है और फैलाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है, तो आप थोड़ी सी चॉकलेट के अंदर दूध मिला के फिर आप इसके ऊपर डाल के स्प्रेड कीजिए, बहुत इजीली चॉकलेट स्प्रेड हो जाएगी। और लास्ट में मैं इसके ऊपर कुछ चॉकलेट शेविंग्स डाल रही हूँ, इससे केक हमारा देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। और अब मैं लास्ट में कुछ चेरीज इसके ऊपर लगा दे रही हूँ, इससे जो हमारा केक है वो देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, हमारा केक बन चुका है और अब मैं आपको काट के दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा केक है वो कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट केक बन के तैयार हुआ है। रेसिपी भी बहुत आसान है और बहुत जल्दी ये केक बन जाता है। आप इस रेसिपी को एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी पसंद आए तो please like, share and subscribe करना ना भूलें और बेल आइकॉन पर भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।